गुड मोनिंग, स्वागते आप सभी का स्टेडी इंडिया यूटूब चैनल पर तो आए शुरू करते हैं आज़ाम SSCHSR 2019 इंपोटेंट जीके SSCHSR टायर फरस्ट का विड नमर थर्ड जिसके अंदर हम बात करेंगे SSCHSR टायर फरस्ट के एक्जाम में जीके सम्मनित पूछे जाने वाले most important questions के बारे में ये वीडियो आपके आने वाले सभी exams के लिए भी काफी important है इस लिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखे अगर अब दक आपने study India यूट्यूटर को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर ले और हाँ नए वीडियो का notification पाने के लिए bell icon button क्लिक करना भी ना भूले वीडियो को like करें और share करें क्योंकि आपके like और share से में motivation मिलता है चली इसे के साथ शुरू करते हैं आपका वीडियो और देखते हैं 지금까지 का पहला क्योषन पहला क्योषन है 3300 आशियान सिक्कर सम्मेलन का igualば सिंगापूर में तेस्ट किरिकेट की इतियास में सबसे 33 सब्सक्राइब लगया था और किस टीम की खिलाब लगया था ओस्टिलिय खिलाब और कितनी गेंदों में चोवन गेंदों में सोरन गुरुत्व आकर्षन का नियम किस पर लागू होता है? किनी भी दो वस्तुओं की जोडी पर लागू होता है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्ष कोसन नेक्ष कोसन है गेस टरबाइन का विसकार किसने किया था? जोन बारबर ने जोन बार्बर ने गेस तरवायन का अविस्कार किया था मिस वर्ड दो हजाठारा किताब किसने जिता था वेनेसा पॉंस डी लियोन ने वेनेसा पॉंस डी लियोन ने मिस वर्ड दो हजाठारा का किताब जिता था टाइटन किस ग्रय का उपगर है तो नेप्चून का नेप्चून का टाइटन उपगर है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्ष कोशन नेक्ष कोशन है किस समराथ ने अपनी राजदानी दिल्ली से दोलताबाद के लिए ट्रांसवर कर दी थी मोहमद बिन तुग बंगाल के सोतंतर सनानी कुदीराम भोस का 18 वर्ष की आयू में निदन हो गया था सिल्वासा किस केंदर सासित परदेश की राजदानी है तो दादर एंड नागर हवेली की राजदानी है जो कि एक केंदर सासित परदेश है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक् अमिताफ गोस ने अमिताफ गोस ने 2018 में चोवनवा ग्यानपिट पुरुसकार जिता था और तरेपनवा किस ने जिता था कृष्णा सोगती ने USA के 50 डॉलर के नोट पर किसका चित्र होता है Ulysses and Grant का युएसे के जो 50 डॉलर के नोट है उस पर Ulysses and Grant का चित्र होता है वर्स 1915 में महाद गुपिय विस्तापन का सिधान्द किसने प्रस्तावित किया था Alfred Wegener ने अल्फ्रेड वेगनर ने वर्ष गुन्य सुपन्दरा में महाद दिवपी विस्तापन का सिद्धान प्रस्तावित किया था चलिया आगे बढ़ते ही और देखते हैं नेक्स कोसन नेक्स कोसन है मनुस्य में कितने प्रकार के दात होते ही चार प्रकार के मनुसिय के अंदर चार प्रकार के दातो ते हैं क्रतनक, रदनक, अग्र चवणा और चवणा भारती महिला क्रिकेट टीम के नए कोच को अने वारकरी वेकेंड रमन वारकरी वेकेंड रमन भारती महिला क्रिकेट टीम के नए कोच सीवी रमन को किस छेतर में नोबल पुर्सकार दिया गया था बोतिकी के छेतर में सीवी रमन को बोतिकी के छेतर में नोबल पुर्सकार दिया गया था चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्ष क्योसन नेक्ष क्योसन है किस विशु विरासत इस्तल को यमुना नदी के किनारे पर बने आ गया है ताज मेहल को ताज मेहल वो विशु विरासते जिसे यमुना नदी के किनारे पर बने आ गया है ताज मेहल किस ने बनोया था साजार पुस्तक रेडियो कस्मी टाइमस ओफ पीस एंड वार किस ने लिखी थी? डोक्टर राजेस भट ने डोक्टर राजेस भट ने पुस्तक Radio Cosmic Times of Peace and War नामक पुस्तक लिखी थी अमोनिय नाइट्रेड का रासाइनिक सुत्र क्या है? NH4NO3 अमोनिय नाइट्रेड का जो रासाइनिक सुत्र है वो NH4NO3 चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Next Question Next Question है प्रत्वी के वायू मंदल की सबसे बहारी परत क्या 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 आती है? Exosphere प्रत्वी के वायू मंदल की जो सबसे बहारी परत है Exosphere क्यालाती है NASDAQ में सुचिबद होने वाली पहली भारत्य कंपनी कौनसी है? Infosys NASDAQ में सुचिबद होने वाली पहली भारत्य कंपनी Infosys है नर्मदा नदी के तट पर कौनसा सेर इस्ती ते? भरुच नर्मदा नदी के तट पर भरुच नामक सेर इस्ती ते? चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्ष कोसन नेक्ष कोसन है मुगल सासक ओरंग जेव के मरत्यू किस वर्ष होई थी? वर्ष 1707 में मुगल सासक ओरंग जेव की मरत्यू वर्ष 1707 में होई थी प्रेरन कुंडली का विसकार किसने क्या था? निकोलस कालन ने निकोलस काला ने प्रेरण कुंडली का अविस्कार किया था भोतिक मात्रा प्रेरग तत्तु की इकाई क्या है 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 हैं हैंरी भोतिक मात्रा प्रेरग तत्तु की जी इकाई है वो हैंरी है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट कोशन सविधान सभा के पहले अईस्ताई अद्यक्स कोन थे डोक्टर सचिदनन सिना सविधान सभा के पहले अईस्ताई अद्यक्स थे पहला T20 किर्केट विशुकप किसने जिता था भारत ने जो पहला T20 किरकेट विसु कब था वो भारतम जीता था उर किस टीम की वियुद जीता था पाकिस्तान की विरुत और 2016 का पूरुस T20 किरकेट विसु कब किसने जीता था वेस्ट इंडीजनी चोखेर बाली के लेखर कौल है रविंदनार टेगोर है तो ये था हमारा आज का SAC CHSR 2019 इंपोटेंट जी के SAC CHSR टायर फरस्ट का विडियो नमर थर्ड इसके साथ आज का वीडियो यही समापत वता है अगर आपको वीडियो पसंद आया हूँ तो लाइक, कमेंट और सेर करना बिल्गुल विना भूले हम फिर मिलते हमारे अगले SAC CHSR 2019 इंपोटेंट जी के SAC CHSR टायर फरस्ट के विडियो नमर फोर के साथ तब तक के लिए थेंक यू करे चाम करता है